कभी-कभी एसी में गैस कंप्लीट रहते हुए भी कूलिंग नहीं करता है। बहुत से ऐसे कंप्लेंट आते हैं, बहुत से ऐसे शिकायत आते हैं, बहुत से ऐसे कमेंट आते हैं कि गैस कंप्लीट है उसके बाद भी कूलिंग नहीं कर रहा है, तो उसे कैसे स्टेप बाय स्टेप चेक करना चाहिए। जैसे कि आप देख सकते हैं, ये, ये आपको मैं वीडियो क्लिप भी दिखा रहा हूँ साथ में, और मैं आपको बता भी रहा हूँ कि अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपके सामने आता है तो, तो गैस कंप्लीट रहेगा, फिर भी आपका एसी कूलिंग नहीं करेगा, चाहे स्प्लिट, चाहे वो विंडो एसी हो, स्प्लिट एसी हो, इन्वर्टर एसी हो, नॉन इन्वर्टर एसी हो, कोई भी air conditioner हो या फिर रेफ्रिजरेटर हो। रेफ्रिजरेटर में भी ये प्रॉब्लम आता है और कॉमनली रेफ्रिजरेटर में ये प्रॉब्लम आता है। रेफ्रिजरेटर की हम बात तो दूसरी वीडियो में करेंगे। कॉमनली मैं देखा हूँ रेफ्रिजरेटर में ये प्रॉब्लम आते ही आते हैं, क्योंकि उसमें बहुत बारीकी से गैस चार्ज करना पड़ता है रेफ्रिजरेटर में, जबकि air conditioner में ऐसा नहीं होता है। Air conditioner, air conditioner में आंख बंद करके भी गैस चार्ज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, चल जाता है। लेकिन अगर इस तरह का प्रॉब्लम आता है तो कूलिंग नहीं करेगा सिस्टम। अब होता क्या है कि कैपिलरी चोक नहीं होती, उसमें कचरा नहीं भरा होता है, फिर भी क्या होता है कि उसका ड्रायर चोक हो जाता है। कैसे होता है आप ये देख सकते हैं वीडियो में, ऑयल की वजह से होता है। ये जो ऑयल है ना, उसमें जा कर के फंस जाता है ड्रायर फिल्टर में, कैपिलरी में नहीं फंस, फंसता है, ड्रायर फिल्टर में फंस जाता है। क्योंकि अब बताइए कि रेफ्रिजरेंट के साथ में और लिक्विड के साथ में अगर ये ऑयल भी इतना ज़्यादा, इतना कचरा वाला ऑयल अगर चल रहा है सिस्टम में, तो उसमें बताइए पतली सी कैपिलरी होती है। कैपिलरी की तो छोड़िए, कैपिलरी में तो कैसे कैसे ना कैसे के पहुंच जाता है, लेकिन उससे पहले एक जाली लगी होती है ड्रायर फिल्टर का, ड्रायर फिल्टर का एक जाली लगी होती है उसमें ड्रायर फिल्टर में, जो कि वह जाली पास नहीं होने देता है। रेफ्रिजरेंट लिक्विड जब पास होगा तभी तो कूलिंग कॉइल में जाएगा लिक्विड लाइन के रास्ते से, तभी तो वापस सक्शन के रास्ते से आएगा, तब तो कूलिंग होगा। अगर रेफ्रिजरेंट ही नहीं जा रहा है उसमें से, उसमें चौकअप है, तो कहाँ से, कहाँ से कूलिंग करेगा। तो इस तरह का प्रॉब्लम आप कैसे फिक्स कर सकते हैं, कैसे सॉल्व कर सकते हैं, आज कंप्लीट हम सीखने वाले हैं। तो उसके लिए आपको पहचान कैसे होगी, ये मेन चीज़ है, मेन पॉइंट है कि पहचान कैसे होगी कि आपके air conditioner में इस तरह का ऑयल choking है, ये समझना बहुत ज़रूरी है। तो ये भी समझ लेते हैं, मैं एक एक करके मैं बताऊंगा। मैं ऐसे ऐसे टॉपिक लेकर के आता हूं जो कि पूरे यूट्यूब पर इस तरह का वीडियो और इस तरह का टॉपिक नहीं मिलेगा जिस तरह का मैं करता हूं, जिस तरह का वीडियो मैं बनाता हूं। और मैं इस तरह का वीडियो कैसे बना लेता हूं, क्योंकि मुझे पैसा नहीं कमाना होता है फील्ड में घूम करके। ऐसा नहीं कि एक एसी कर लिया, चलो जल्दी जल्दी दूसरे एसी करते हैं, दूसरे एसी का पैसा मिल जाएगा, ऐसा नहीं है मेरे साथ में। मैं नौकरी करता हूँ, नौकरी करता हूँ, पूरा कॉन्ट्रैक्ट पे काम नहीं करता हूँ मैं। तो एक एसी पूरी कंपनी का मैं अकेला टेक्नीशियन हूँ। एक एसी अगर ख़राब होता है, दो एसी ख़राब होता है, तो एक एसी को मैं चार चार तरह से प्रैक्टिस करता हूँ उसके ऊपर मैं, और रोकने वाला कोई भी नहीं है मुझे। चाहे जितनी बार मैं एक एसी के ऊपर चाहे जितनी बार प्रैक्टिस करूँ, एक बार अगर कंप्रेसर निकाल करके वापस लगा करके Gas Charging कंप्लीट करके चला करके फिर से मैं कंप्रेसर निकाल करके बाहर रख, रख दूँ, कंडेंसर बाहर निकाल के रख दूँ, कूलिंग कॉयल बाहर निकाल करके रख दूँ, कोई बोलने वाला नहीं है मुझे। इसलिए मैं एक एसी के ऊपर चार चार बार, तीन तीन, चार चार, पाँच पाँच बार मैं प्रैक्टिस करता हूँ एक एसी के ऊपर। मैं उसकी जड़ तक, उसके तहत तक जाता हूँ, उसके जड़ तक कि आखिर ये फॉल्ट कहाँ से है। कोई भी फॉल्ट होता है, मैं उसे ऐसा नहीं है कि जल्दी से सॉल्व करके मैं निकल जाऊँ, नहीं, मैं उसके जड़ तक जाता हूँ कि ये फॉल्ट कहाँ से आया है, आखिर क्यों आया है, रीज़न क्या था इसका। इसलिए मैं इतनी बारीकी से मैं समझाने की कोशिश करता हूँ, बारीकी से मैं समझता भी हूँ और बारीकी से समझाता भी हूँ, क्योंकि जहाँ भी काम करने जाता हूँ वहाँ पर मैं सीखता भी हूँ और सिखाता भी हूँ। इसलिए अगर इस तरह का प्रॉब्लम आपके सामने फेस होता है तो आप कैसे फाइंड कर सकते हैं कि हाँ ऑयल चोकिंग ही है। अगर ऑयल चोकिंग है तो जो तरीका मैं बताऊंगा ये तरीका आपको यूज करना ही करना पड़ेगा हर हाल में। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो आपका एसी कभी भी कूलिंग सक्सेस नहीं होगा, कूलिंग नहीं करेगा। मानिए कि पूरा रेफ्रिजरेंट आप निकाल करके फिर से डाल देते हैं तो फिर से वही प्रॉब्लम आपको फेस करने को मिलेगा। कुछ दिन के बाद पूरा रेफ्रिजरेंट निकालेंगे तो ऑयल भी थोड़ा बाहर निकल जाएगा, तो कुछ समय के लिए चल जाएगा, लेकिन लॉन्ग टाइम के लिए ये नहीं चलेगा। आपको फिर से वही काम करना पड़ेगा जो मैं अभी आगे बताऊंगा। तो पहले फाइंड करते हैं कि आखिर चेक कैसे करेंगे कि फॉल्ट यही है। जब भी गैस चार्ज, गैस चेक करने के लिए, क्योंकि जब जाएंगे कूलिंग नहीं होगा तो जाहिर सी बात है गैस तो चेक करना ही पड़ेगा। गैस चेक करेंगे, एम्पियर चेक करेंगे तो एम्पियर अप डाउन होगा, वहाँ पे कभी नीचे आएगा कभी ऊपर जाएगा। गेज भी लगाएंगे कि गेज की सुई भी कभी up, up down up down up down होगी, क्योंकि रेफ्रिजरेंट सही से नहीं चल रहा है, बीच में रुकावट है रेफ्रिजरेंट के। तो आप जब भी सक्शन लाइन में जब गेज लगाएंगे अपना, हाई प्रेशर गेज लगाएं या फिर लो प्रेशर गेज लगाएं, कोई भी जब लगाएंगे उसमें, तो उसमें से बहुत तेज़ी से ना ऑयल फेंकेगा, जबकि ऑयल नहीं फेंकना चाहिए। जब आप चार्जिंग लाइन उसमें कनेक्ट कर रहे हैं तो उसमें से क्या निकलता है, प्रेशर निकलता है या फिर हल्का फुल्का लिक्विड निकल जाता है उसमें से, सफ़ेद सफ़ेद लिक्विड। लिक्विड तो पता ही होता है, लिक्विड और ऑयल में बहुत डिफरेंस है, लेकिन ऑयल बहुत तेज़ी से सफ़ेद सफ़ेद झाग की तरह, आप देख सकते हैं ये झाग की तरह बहुत तेज़ी से ऑयल निकलता है, उसमें से ऑयल निकलता है, झाग निकलता है, प्रेशर निकलता है। तो फिर समझ लीजिए कि सिस्टम चोकिंग है।
वही प्रॉब्लम की वजह से कूलिंग नहीं कर रहा है। तो आपको क्या करना, गैस कंप्लीट है या फिर ज़्यादा या फिर कम है तो थोड़ा सा वहाँ से वाल को खोलेंगे, जो चार्जिंग हमारा गेज का वाल है उसे खोलेंगे जब, तो इस तरह से आप देख सकते हैं, इस तरह से अगर फेंकने लगा तो आप समझ लीजिए कि आपका सिस्टम पूरा कैपिलरी आपको चेंज करना पड़ेगा, कैपिलरी ड्रायर फिल्टर आपको चेंज करना पड़ेगा। चेंज करके आपको अच्छी तरह से सिस्टम को फ्लश करना पड़ेगा, तभी आपका सिस्टम सक्सेस होगा, तभी आपका सिस्टम चल पाएगा। गेज को खोलेंगे तो इस तरह से फेंकेगा, झाग झाग ऑयल बहुत तेज़ी से फेंकेगा वहाँ से। जबकि जबकि देखिए, जब गेज लगाने के बाद जब खोलते हैं गेज को, गेज के वाल को जब खोलते हैं तो वहाँ से क्या निकलता है, नॉर्मली अगर सिस्टम सही होता है तो, तो वहाँ से प्रेशर निकलता है और लिक्विड निकलता है थोड़ा थोड़ा करके, लिक्विड और प्रेशर, झाग नहीं निकलता है, झाग और ऑयल नहीं निकलता है उसमें से। तो अगर झाग और ऑयल उसमें से निकल रहा है तो फिर समझ लीजिए कि आपको पूरा सिस्टम फ्लश करना पड़ेगा अच्छी तरह से। अगर ऑयल निकल रहा है इस तरह से और ऑयल निकल रहा है, झाग निकल रहा है, तो आप एक और तरीका है चला सकते हैं, उसके लिए भी कैपिलरी निकालना ही निकालना पड़ेगा। लेकिन अगर आप कैपिलरी चेंज नहीं करना चाहते हैं, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ बता बचाना चाहते हैं, ड्रायर फिल्टर नहीं चेंज करना चाहते हैं, तो आप उसे निकाल करके उससे फ्लश कर सकते हैं। कैपिलरी को फ्लश करें, ड्रायर फिल्टर को अच्छी तरह से फ्लश करें, फ्लश करने के बाद वापस से लगाएंगे तो वो चल जाएगा। ऐसे इस तरह से अगर आप करते हैं तो चल जाएगा। लेकिन बेहतर बेहतर यही होता है कि जब आप कैपिलरी निकाल रहे हो तो कभी-कभी कंपनी वाले क्या करते हैं, कंपनी वाले छोटी सी कैपिलरी लगा करके देते हैं और ड्रायर फिल्टर के साथ में, तो उस कैपिलरी को निकाल दें। और कैपिलरी कितने लेंथ की लगानी चाहिए ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ आपको। अगर फार्म वो फाइल चाहिए तो सभी जितने भी एक टन, डेढ़ टन, दो टन, तीन टन, चार टन जितने भी होते हैं, मैं सबकी कैपिलरी का डाटा मैं बता चुका हूँ। नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से क्लिक करके आप पूरा फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। कौन से कौन से टन में कितने नंबर की कैपिलरी लगेगी, कितने इंच की कैपिलरी लगेगी, मैं कंप्लीट डेटा मैं दे चुका हूँ वहाँ पर, तो जाइए उसे डाउनलोड कर लीजिए। तो इस तरह से आप कैपिलरी चेंज कर दीजिए। जब ज़्यादा दिन सिस्टम पुराना हो जाता है तो छोटे कैपिलरी से चलने वाला नहीं होता है। फिर जो डेटा मैं दिया हूँ उस डेटा को यूज करके आप कैपिलरी लगाते हैं तो आपका एसी सक्सेस हो जाएगा। क्योंकि आज तक जितना मैं आठ साल से काम कर रहा हूँ, जितना भी एसी में कैपिलरी चेंज किया हूँ आज तक, दोबारा उस एसी को देखने तक नहीं गया हूँ। चार्ज करने की तो बात ही छोड़ दीजिए, मैं कभी देखने तक नहीं गया हूँ उस एसी में कि वो एसी कैसा चल रहा है, क्योंकि उसका कंप्लेन ही नहीं आया अभी तक।
और बाकी बाकी हर पन, हर दो जो एसी मैं नहीं किया हूँ, बहुत बड़ी कंपनी हमारी, तो जो एसी नहीं किया हूँ उसमें पंद्रह दिन में या फिर दस दिन में भी, बीस दिन में, एक महीने में, तो तीन तीन चार चार बार कंप्लेन आ जाता है, तो मुझे जाना पड़ता है। लेकिन जितना कैपिलरी मैं चेंज करता हूँ उसको दोबारा मैं आज तक नहीं किया हूँ। तो जब भी आप चेंज करें, नया कैपिलरी लगा करके और सिस्टम को फ्लश करके फिर से वैक्यूम अच्छी तरह से करने के बाद गैस चार्ज करेंगे ना, तो आपका एसी फिर अच्छी तरह से चलेगा। कोई भी एसी हो, चाहे इन्वर्टर हो, नॉन इन्वर्टर हो, विंडो एसी हो, स्प्लिट एसी हो, ऑयल ऑयल चोकिंग है अगर उसमें तो आप उसे नहीं चला सकते। आप सोचते हैं कि थोड़ा सा निकाल करके उसे वैक्यूम भी कर, वैक्यूम भी करेंगे तो कितना होगा, जब तक आप उसे अच्छी तरह से फ्लश नहीं करेंगे। सिस्टम को फ्लश करना पड़ता है तब जा कर के ऐसे एसी चल पाते हैं। तो मुझे लगता है कि वीडियो आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहा होगा, वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपके लिए यूजफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। लास्ट में फिर से बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर लें, ताकि जितनी भी वीडियो मैं बनाऊँ आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल पाए और वीडियो को देख पाए सबसे पहले। तो आज के लिए बस इतना ही था। अगले वीडियो में फिर जल्दी ही मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ।